दोस्तों मेरे पास एक वीवो का डिवाइस आया हुआ है जो कि वाई पंद्रह इसका मॉडल है दोस्तों। तो इसमें दोस्तों आप जैसा कि वीडियो में देख पा रहे होंगे कि इसमें पैटर्न लॉक लगा हुआ है और इसे मैं हार्ड रीसेट करके एक बार देखता हूँ। जब भी देखिए, जब भी कोई अगर आपके पास डिवाइस आता है, अभी कहाँ नहीं जा सकता, बहुत सारा डिवाइस हार्ड रीसेट हो जाता है दोस्तों, ठीक है। तो एक बार इसे आप हार्ड रीसेट करके भी चेक कर लीजिए, शायद हो सकता है कि आपका डिवाइस हार्ड रीसेट हो जाए। अगर हो जाता है तो अच्छी बात है, आपको पीसी का कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा, आप विदाउट पीसी भी हार्ड रीसेट कर सकते हैं। बहुत सारे डिवाइसों में ऐसा होता है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक बार इस डिवाइस को चेक करता हूँ भाई कि ये हार्ड रीसेट जो है सो हो रहा है या नहीं। और मैं छोटा सा अपने सभी वीडियो में दोस्तों रिक्वेस्ट करता हूँ कि अभी तक आपने हमारे RoSe TeCh को सपोर्ट नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर ले, क्योंकि दोस्तों RoSe TeCh पे सिर्फ और सिर्फ फ़ोन से रिलेटेड वीडियो मैं अपलोड करता ही रहता हूँ। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मैं क्लियर में आ रहा हूँ और क्लियर ऑल डाटा मैं करता हूँ, उसके बाद ओके करता हूँ। तो यहाँ पर ये सेम जो स्क्रीन में मेरा शो कर रहा था, यानी ड्रॉ पैटर्न ये बता रहा है, अगर पिन रहता तो पिन बताता ये देने के लिए, यानी जो मेरा स्क्रीन में लॉक है वो रिकवरी में भी इसका शो कर रहा है दोस्तों। तो जाहिर सी बात है इसे हम लोग हार्ड रीसेट कर नहीं सकते, यानी ये हाथ से अनलॉक नहीं होगा, ठीक है। और बहुत सारी, जैसा कि मैंने आपको बताया, बहुत सारे डिवाइसों में आप हार्ड रीसेट हो जाता है, ठीक है। मैंने ट्राई किया हूँ, ये सक्सेस हो जाता है बहुत सारे डिवाइसों में। मतलब कि अगर आपके पास आता है तो एक बार आप हार्ड रीसेट ज़रूर ट्राई करें। उसके बाद दोस्तों आपको अपने, जैसे कि आपने देखा कि इस डिवाइस में हार्ड रीसेट वर्क नहीं कर रहा है, तो मैं यहाँ पर अपने पीसी स्क्रीन पे आ चुका हूँ और डिवाइस मैनेजर को मैंने ओपन कर लिया और इसे साइड कर देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद अगर आपके पास वैसे इसमें दोस्तों एम टी के चिपसेट लगा हुआ है, यानी मीडियाटेक का लगा हुआ है, तो मैं यहाँ पर यू एम टी के एम टी के टूल से अनलॉक करके देखता हूँ कि इससे हो रहा है यानी। अभी मैं देख रहा हूँ पिछले कुछ दिनों से दोस्तों कि यू एम टी का एम टी के जो टूल है उसमें न्यू अपडेट आने की वजह से दोस्तों आ, मतलब शायद कुछ बग्स है इसके वजह से, या कुछ फिर मेरा ड्राइवर का इशू हो रहा है, मैं अभी इसे फिक्स नहीं किया हूँ और पता नहीं है, शायद हो सकता है टूल का भी इशू हो। और कुछ कुछ मॉडल में अनलॉक हो जा रहा है, लेकिन कुछ मॉडल में पता नहीं ये फेल हो जा रहा है। तो चलिए खैर मैं इसे बाद में देखता हूँ, लेकिन देखता हूँ कि पहले ये अनलॉक हो रहा है या नहीं। तो यहाँ पर आपको वॉल्यूम अप डाउन कुछ भी नहीं प्रेस करना है और डायरेक्टली अपने डिवाइस को यूएसबी से जब अटैच कीजिएगा तो आपका डिवाइस बूट करेगा और यहाँ पर जो एम टी के मोड में आ जाएगा। और उसके बाद देखिए यहाँ पर ये सक्सेस किया और यहाँ पर ये यहाँ पे आप देख सकते हैं फॉर्मेटिंग यूज़र डाटा जो है दोस्तों वो फेल्ड आ चुका है। तो मैंने दो तीन डिवाइसों में देखा दोस्तों कि किसी में फेल आ जा रहा है, किसी में वो अनलॉक हो जा रहा है, पता नहीं ये यू एम टी का प्रॉब्लम कर रहा है या यू एम टी का, यानी यू एम टी के एम टी के टू में प्रॉब्लम या फिर ड्राइवर का इशू। मुझे नहीं लगता कि ड्राइवर का इशू है, क्योंकि मैंने एक दो बार देखा, ड्राइवर को भी चेक किया तो मुझे ड्राइवर का तो प्रॉब्लम नहीं लगा। खैर यहाँ पर ये आप देख सकते हैं कि यूएमटी में ये फेल हो गया है, तो कोई बात नहीं, मेरे पास एमएसटी टूल है, मैं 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 दोस्तों एमएसटी से देखता हूँ कि एमएसटी में क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अपना जो एमएसटी टूल है उसे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों मैं आपको एमएसटी से अनलॉक करके देखता हूँ कि उससे अनलॉक होता है या नहीं। हालांकि दोस्तों इसको लेकर एमएसटी टूल को लेकर मैं बहुत सारा वीडियो बना चुका हूँ और मेरे हिसाब से दोस्तों ये अभी मेरी नज़र में बहुत ही बेस्ट टूल है दोस्तों, ठीक है, क्योंकि लाइफ टाइम आपको दिया जा रहा है इस टूल के अंदर में। इसका प्राइस भी बहुत कम है। अगर आपको इसका एक्टिवेशन करवाना है तो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, बहुत ही चीप प्राइस में मैं आपको दूंगा, वरना बहुत सारा भी लोग हैं मार्केट में जिससे आप परचेस कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी, हैज़ your wish, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये देखिए कितना फास्ट और एकदम परफेक्ट आपका डिवाइस अनलॉक हो चुका है, ठीक है। ये देखिए आपने देखा कि मैंने यहाँ पर अपना जो मॉडल है वो मॉडल सेलेक्ट करना है, ये तो खैर आपको पता ही होगा, आप टेक्नीशियन होंगे या आप सॉफ्टवेयर का फील्ड में सॉफ्टवेयर फील्ड में होंगे, आप सॉफ्टवेयर का काम करते होंगे तो आपको पता ही होगा दोस्तों कि कैसे फ़ोन को मतलब ये क्या मॉडल वगैरह सेलेक्ट करना है, ये सब तो खैर आपको पता ही होगा। तो खैर यहाँ पर आपने देखा कि मेरा डिवाइस बस मैंने कनेक्ट किया और मेरा डिवाइस जो है सो अपना मॉडल वगैरह सेलेक्ट किया और बस स्टार्ट किया ऑपरेशन को और फिनिश हो गया ये, और मेरा डिवाइस ऑटोमेटिक यहाँ पे रिबूट कर गया। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका जो पैटर्न है वो निकल चुका है, यानी डिवाइस अनलॉक हो चुका है। तो बहुत ही ईजी तरीक़ा से ये जो डिवाइस है दोस्तों मेरा अनलॉक हुआ, आपने देखा। और रही बात इसमें एफआरपी की है, तो Android 11 का जो एफआरपी है बहुत सारे डिवाइसों में मतलब अभी बहुत सारे टूलों में फेल हो जा रहा है, अनलॉक नहीं हो पा रहा है, तो इसे ईजिली तरीके से बाईपास भी कर सकते हैं। क्या ज़रूरत है आपको सर में दर्द लेने का, बाईपास कर लीजिए, बहुत ही ईजी तरीका है। इसको लेके मैं बहुत जल्द अपने चैनल पे वीडियो अपलोड कर दूंगा। हालांकि वीवो को लेके जो लेटेस्ट एंड्रॉयड है दोस्तों उसका भी मैं वीडियो ऑलरेडी अपने चैनल पे अपलोड कर चुका हूँ। खैर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much.